बेन स्टॉक्स के खिलाफ एक खास रन नीती से उत्रेगी कोलकाता की टीम कोलकाता नाइट राइडर्स इंडियन प्रीमियर लीग आईपी एल के दस्वे संस करण के अपने अगले मैच में राइजिंग पुने सुपर जाइंद के बलेबाज बेन स्टॉक्स को जल्दी आउट करने की रन नीती के साथ उत्रेंगे कोलकाता और पुने की टीमे बुद्वार को आमने सामने होंगी कोलकाता नाइट राइडर्स करेगा जल्द से जल्द बेन स्टॉक्स को आउट करना आईपी एल दस के सबसे महंगे खिलाडी स्टॉक्स ने सोमवार को गुजरात लायन्स के खिलाफ 63 गेंदों में एक सो तीन रनों का पारी खेलते हुए पुने को जीत दिलाई थी उनकी यह पारी उस समय आई थी जब पुने ने दस रनों पर ही अपने तीन विकेट खो दिये थे वहीं कोलकाता नाइट राइडर्स इस मैच में संग्राइजर्स हैदरबाद के हाथों मिली 48 रनों की हार के बाद उतर रही है मैच से पहले सम्बादा था सम्मेलन में कोलकाता के कोलंडी ग्रांड हो में ने कहा कि मेरा मानना है कि हमें अपनी रणनीती पर अच्छे से अमल करना होगा और उंक शित्रों में गेंद करनी होगी जहां वे स्टॉक्स ज्यादा मजबूत नहीं है ग्रांड हो में से जब पूछा गया कि क्या कोलकाता नाइट राइडर्स का निचला क्रम टीम के लिए चिंता का विश्व है तो उन्होंने कहा मेरा मानना है कि निचले क्रम को जितना मौका मिलेगा वे उतना बेहतर होगा बले बाज अपना काम अच्छे से कर रहे हैं जो अच्छी बात है ग्रांड हो में ने कहा कि व्यक्तगत और पर IPL का अनुभव उनके लिए शांदार रहा है उन्होंने कहा IPL विश्व में सबसे बड़ा टूर नमेंट है IPL में खेलना बड़ी बात है विश्व के बड़े खिलाडियों के सामने खेलना बड़ी बात है उन्होंने कहा आप सर्वश्वेश्ट कोच, कप्तानों और गिवा खिलाडियों के साथ रहकर काफी कुछ सीखते हैं